नमस्कार, मेरा नाम है अंशिता, आप देख रहे हैं Article19 India. बीजेपी और आम आदमी पार्टी के बीच जुबानी जंग होना वैसे तो कोई नई बात नहीं है, लेकिन इस बार इस लड़ाई में बीजेपी की हालत खिसियानी बिल्ली खंबा नोचे वाली हो गई है, क्योंकि मामला दिल्ली के उपराज्यपाल से जो जुड़ा हुआ है। जी हां, विनय सक्सेना के खिलाफ अब मुकदमा चलेगा। हालांकि कोशिश तो उन्होंने बहुत की थी, लेकिन कोर्ट के सामने उनकी कोई दलील नहीं चली और कोर्ट ने उनकी याचिका खारिज कर दी। अब आप सोच रहे होंगे कि ऐसा कौन सा मामला है जिसने दिल्ली के उपराज्यपाल को टेंशन दे दी, जबकि वो तो दिल्ली सरकार को टेंशन देते रहते हैं। तो आपको बता दें कि ये मामला कोई हाल फिलहाल का नहीं है, बल्कि 21 साल पुराना है। मामला क्या है ये भी बताएंगे, लेकिन पहले ये जान लीजिए कि कोर्ट ने क्या कहा। देखिए कि अहमदाबाद की एक अदालत ने 8 मई को दिल्ली के उपराज्यपाल वीके सक्सेना की याचिका को खारिज कर दिया। उन्होंने याचिका दायर कर उनके खिलाफ मुकदमे पर रोक लगाने की मांग की थी। कोर्ट में एडिशनल मेट्रोपॉलिटन जज पी एन गोस्वामी ने सक्सेना की तरफ से दाखिल अर्जी को खारिज कर दिया। अब उनके खिलाफ 21 साल पुराने एक क्रिमिनल केस में ट्रायल चलेगा। हालांकि इससे बचने के लिए उन्होंने कोर्ट में तमाम दलीलें दी थी, अपने पद का हवाला भी दिया था। उन्होंने मार्च में अहमदाबाद मजिस्ट्रेट कोर्ट में आवेदन दिया था कि जब तक वो दिल्ली के उपराज्यपाल पद पर हैं, तब तक उनके खिलाफ मुकदमे पर रोक लगाई जाए। आवेदन में उन्होंने संविधान के अनुच्छेद 361(2 का हवाला दिया था, जिसके तहत राष्ट्रपति और किसी राज्य के राज्यपाल के खिलाफ उनके कार्यकाल के दौरान किसी भी कोर्ट में आपराधिक मुकदमा नहीं चलाने का प्रावधान है। विनय सक्सेना ने कोर्ट में दलील दी थी कि राज्यपाल केंद्र सरकार द्वारा चुने जाते हैं और राष्ट्रपति उनकी नियुक्ति करते हैं, जबकि उपराज्यपाल को राष्ट्रपति खुद चुनते हैं और नियुक्त करते हैं। विनय सक्सेना ने कोर्ट में यह भी कहा कि दिल्ली के एलजी का ओहदा राज्यपाल की तुलना में ज्यादा है। उन्होंने कहा कि उपराज्यपाल की शक्तियां सिर्फ एक प्रशासक की तरह नहीं है। सक्सेना ने आगे ये भी दलील दी कि जिस तरह राज्यपाल विधानसभा को संबोधित करते हैं, राष्ट्रपति संसद को संबोधित करते हैं, उसी तरह दिल्ली के एलजी दिल्ली विधानसभा को संबोधित करते हैं। लेकिन कोर्ट में उनकी कोई दलील नहीं चली और कोर्ट ने इस याचिका को खारिज कर दिया, जो वीके सक्सेना के लिए किसी करारे झटके से कम नहीं है। दरअसल वीके सक्सेना पर अहमदाबाद के साबरमती गांधी आश्रम में सामाजिक कार्यकर्ता मेधा पाटकर और दूसरे लोगों पर हमला करने का आरोप है। ये घटना 7 अप्रैल 2002 की है। तब मेधा पाटकर साबरमती के गांधी आश्रम में मानवाधिकार कार्यकर्ताओं की एक मीटिंग में हिस्सा लेने गई थी। ये मीटिंग गुजरात में हुए सांप्रदायिक मामलों के बाद शांति की अपील के लिए बुलाई गई थी। मारपीट की शिकायत के बाद साबरमती थाने में एक एफआईआर दर्ज की गई थी। ये आपराधिक मुकदमा अहमदाबाद मजिस्ट्रेट कोर्ट के सामने 2005 में आया था। ऐसे में जब वीके सक्सेना ने मुकदमे पर रोक लगाने की मांग की तो उनकी इन दलीलों का मेधा पाटकर ने विरोध किया था। उन्होंने 9 मार्च को कोर्ट से कहा था कि वीके सक्सेना क्रिमिनल ट्रायल से नहीं बच सकते, क्योंकि उनका दर्जा राज्य के राज्यपाल के बराबर का नहीं है।
अब जैसे ही कोर्ट का फैसला आया, आम आदमी पार्टी को मौका मिल गया और उसने बीजेपी और उपराज्यपाल दोनों को निशाने पर तो लिया ही, साथ ही गुजरात सरकार को भी घेर लिया। पार्टी ने कहा कि उपराज्यपाल ने कोर्ट में दाखिल अपनी अर्जी में लिखा है कि उपराज्यपाल का दर्जा राज्यपाल से भी ऊपर है। इस मामले में गुजरात सरकार भी चुप रही, जबकि उसे इसका विरोध करना चाहिए था। वहीं बीजेपी ने आपके बयानों पर पलटवार किया और उपराज्यपाल का बचाव भी किया। बीजेपी ने कहा कि ये मामला दो दशक पुराना है। उपराज्यपाल ने अनेक मंत्रियों और विधायकों से जुड़े भ्रष्टाचार के मामलों को उजागर किया है। इससे आम आदमी पार्टी बौखलाई हुई है। अब भले ही बीजेपी कितना भी बचाव करने की कोशिश क्यों ना कर ले, लेकिन ये तो तय हो चुका है कि अब उपराज्यपाल के खिलाफ मुकदमा तो चलेगा और कोर्ट ने उनकी कोई दलील नहीं सुनी, जो बीजेपी और उपराज्यपाल के लिए किसी बड़े झटके से कम नहीं है। साथ ही इस मामले ने आम आदमी पार्टी को बड़ा मौका दे दिया है, क्योंकि दिल्ली की आप सरकार और विनय सक्सेना के बीच की तनातनी से हर कोई वाकिफ है। इस वीडियो में इतना ही। आपसे अनुरोध है कि यूट्यूब पर हमारे चैनल Article19 India को सब्सक्राइब कीजिए, फेसबुक पर लाइक कीजिए और कमेंट करके बताइए आपको हमारा ये वीडियो कैसा लगा। आने वाले दिनों में हम और किन मुद्दों पर वीडियो बनाएं ये भी जरूर बताइएगा। ट्विटर हैंडल है Article19_India, इसको भी फॉलो कर लीजिए। नमस्कार।